जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपनी मान लिया, तो मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त है वनरक्षक राजेंद्र सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान यानी कि MP GK के अति महत्वपूर्ण एमसीक्यू। तो आपको क्या करना है, आपको भी दोस्तों एक पेन कॉपी लेके बैठना है और इन क्वेश्चनों को सॉल्व करना है और लास्ट में कमेंट करके बताना दोस्तों कि आपके 10 में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक है, मध्य प्रदेश की द्वितीय खेलकूद नीति कब लागू की गई थी? ठीक है, ऑप्शन लिखे हुए दोस्तों उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ चौरानवे, दो हज़ार पाँच या दो हज़ार ग्यारह। इन चार ऑप्शन में दोस्तों आप अपना आंसर क्लिक कर लो। ठीक है, अब मैं बता रहा हूं अपना आंसर। ठीक, इसी प्रोसेस से दोस्तों हमको क्या करना है, एमसीक्यू सॉल्व करना है। मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा, इसके बाद दोस्तों आप ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा। ठीक है, मध्य प्रदेश की द्वितीय खेलकूद नीति दोस्तों उन्नीस सौ चौरानवे यानी कि 1994 में लागू की गई थी। ठीक है, मैंने दोस्तों पिछली क्लास में आपको बताया था कि मध्य प्रदेश की प्रथम खेलकूद नीति उन्नीस सौ नवासी में लागू की गई थी, द्वितीय खेलकूद नीति उन्नीस सौ चौरानवे में लागू की गई थी। दोस्तों ये वाला चीज़ मैंने आपको नहीं बताया था और आपको बताया था कि मध्य प्रदेश की नवीन खेल नीति दोस्तों दो हज़ार पाँच में लागू की गई है। इसके अलावा दोस्तों मैंने आपको ये भी बताया था कि मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण का गठन दो हज़ार ग्यारह में किया गया था। ठीक है, तो चारों चीज़ें आपको याद रखना है, है ना। देखिए, मध्य प्रदेश की प्रथम खेलकूद नीति उन्नीस सौ नवासी, मध्य प्रदेश की द्वितीय खेलकूद नीति उन्नीस सौ चौरानवे, मध्य प्रदेश की तृतीय खेलकूद नीति दो हज़ार पाँच, या फिर दोस्तों इसको बोल सकता है मध्य प्रदेश की नवीन खेल नीति दो हज़ार पाँच। मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण का गठन दोस्तों याद रखना दो हज़ार ग्यारह यानी कि दो हज़ार ग्यारह में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, होलकर वंश के संस्थापक कौन थे? तो याद रखना दोस्तों, होलकर वंश के संस्थापक थे आपके मल्हार राव होलकर। कौन थे? मल्हार राव होलकर दोस्तों याद रखना होलकर वंश के संस्थापक थे। इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, very very most important fact दोस्तों, मध्य प्रदेश के इतिहास से संबंधित फैक्ट है। याद रखना है कि होलकर वंश के संस्थापक मल्हार राव होलकर थे। होलकर वंश का स्वर्णकाल दोस्तों याद रखना अहिल्याबाई के शासनकाल को कहा जाता है। किसके शासनकाल को? अहिल्याबाई होलकर के जो शासनकाल है दोस्तों उसे दोस्तों याद रखना होलकर वंश का स्वर्णकाल कहा जाता है। भारत का नेपोलियन दोस्तों याद रखना यशवंत राव होलकर एक बहुत ही प्रसिद्ध शासक हुए दोस्तों होलकर वंश के। ठीक है, तो यशवंत राव होलकर को दोस्तों भारत का नेपोलियन कहते हैं, भारत का नहीं मध्य भारत का। ठीक है, कौन कहते हैं? इतिहासकार हुए एक दोस्तों N S Inamdar. N S Inamdar ने दोस्तों यशवंत राव होलकर को मध्य भारत का नेपोलियन कहा है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना है। ठीक है, अहिल्याबाई होलकर ने दोस्तों याद रखना अपनी राजधानी किसे बनाई थी? महेश्वर की बनाई थी दोस्तों। और महेश्वर कहाँ है? तो महेश्वर मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में स्थित है, जो कि नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। क्लियर। चलिए इसके अलावा दोस्तों आपको और फैक्ट याद रखना है कि लालबाग पैलेस जो है दोस्तों इंदौर बना हुआ, इसका निर्माण शिवाजीराव होलकर ने किया था। होलकर कॉलेज दोस्तों याद रखना जो इंदौर में स्थित है, इसका निर्माण भी शिवाजीराव होलकर ने किया था। लेकिन नवरत्न मंदिर दोस्तों याद रखना जो कि इंदौर में स्थित है, इसका निर्माण तुकोजी तुकोजी राव होलकर ने किया था, जिसे केंद्रीय संग्रहालय भी कहा जाता है। अहिल्याबाई होलकर की समाधि दोस्तों याद रखना महेश्वर में स्थित है। क्लियर। होलकर वंश की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? तो प्रारंभिक राजधानी दोस्तों इंदौर थी। और यशवंत राव होलकर जो हुए दोस्तों, उनके समय होलकर वंश की राजधानी थी भानपुरा, और अहिल्याबाई होलकर के समय क्या थी राजधानी? महेश्वर थी। ठीक, सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवेक सागर का संबंध किस खेल से है? वेरी वेरी अभी एमपीपीएससी में पूछा जा चुका है। ठीक, तो क्योंकि छोटी मोटी पर्सनालिटी नहीं दोस्तों, एक बहुत ही बड़े खिलाड़ी हैं ये। ठीक है, और किस खेल से संबंधित हैं? यह दोस्तों आपके विवेक सागर हॉकी खेल से संबंधित हैं। कौन से खेल से संबंधित है? हॉकी खेल से संबंधित है। और यहाँ ऑप्शन ही नहीं लिखा हॉकी भाई। ठीक है, चलिए विवेक सागर दोस्तों याद रखना हॉकी खेल से संबंधित हैं। ठीक, चलिए अब देखिए विवेक सागर का जो जन्म हुआ था ना दोस्तों, ये हुआ था आपके होशंगाबाद में। कहाँ हुआ था? होशंगाबाद में हुआ था। ठीक है, और टोक्यो ओलंपिक दोस्तों 2020 ये कब आयोजित हुआ है? 2021 में आयोजित हुआ है। कोरोना के कारण 2020 में टोक्यो ओलंपिक आयोजित नहीं हुआ था, तो 2021 में उसका आयोजन हुआ था। तो ये भारतीय हॉकी टीम में दोस्तों इन्होंने भाग लिया था। और जो मतलब जो विवेक सागर थे दोस्तों, इन जो इस जिस टीम में शामिल थे भारतीय हॉकी टीम में, उस टीम ने दोस्तों इकतालीस साल बाद, कितने साल बाद? 41 साल बाद दोस्तों क्या दिलवाया भारत को? कांस्य पदक दिलाया है। भारत ने दोस्तों अभी तक इकतालीस साल में, पिछले इकतालीस साल में किसी भी प्रकार का कोई कांस्य पदक हॉकी में नहीं जीता था। जबकि दोस्तों इंडिया का नाम चलता था हॉकी में जब मेजर ध्यानचंद थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए दोस्तों मध्य प्रदेश के प्रमुख खिलाड़ियों को देख लीजिए कि कौन कौन से खेल से संबंधित वो हैं। वैसे तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं इनसे संबंध भी, जैसे शंकर लक्ष्मण दोस्तों हॉकी खेल से संबंधित हैं, लेकिन इन्हें गोली भी कहा जाता है, बुलेट कहा जाता है। लेकिन इस प्रकार के फैक्ट को दोस्तों और किसी क्वेश्चन में कभी कवर करवाऊंगा। ठीक, संध्या अग्रवाल दोस्तों याद रखना क्रिकेट है ये। ठीक है, क्रिकेट खेल से संबंधित है। मधु यादव हॉकी से संबंधित है। सैयद मुश्ताक अली क्रिकेट खेलते हैं। नरेंद्र हिरवानी भी क्रिकेट खेलते हैं। Rita Jain table tennis, Rajeshwari Dholakia cricket, Snigdha Mehna table tennis, Gama Pehelwan कुश्ती, पप्पू यादव कुश्ती, समीर दाद कुश्ती और रूप सिंह हॉकी, ठीक है। और चंद्रकांत पंडित दोस्तों क्रिकेट से संबंधित खिलाड़ी हैं। इसके अलावा अभी लेटेस्ट में जो चल रहे हैं दोस्तों उनको भी याद रखना है। पूजा वस्त्रकार ये क्रिकेट खेल से संबंधित हैं और शहडोल की रहने वाली हैं। Satyendra Singh Lohia very very most important दोस्तों याद है रखना, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है सत्येंद्र सिंह लोहिया, दिव्यांग तैराक हैं ये, ठीक है, तैराकी से संबंधित है। योगेश मालवी दोस्तों इन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला है, ये मलखम्ब के कोच हैं। मेघा परमार पर्वतारोही हैं। ऐश्वर्य प्रताप सिंह दोस्तों शूटिंग से संबंधित हैं, एक शूटर है। क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम की स्थापना कब की गई थी? तो याद रखना दोस्तों मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयासी, नाइनटीन एट्टी टू में। क्लियर। चलिए अब आपको याद रखना दोस्तों मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम उन्नीस सौ बयासी भोपाल में इसकी स्थापना हुई है। लेकिन अगर आपसे कभी पूछे कि मध्य प्रदेश में अक्षय ऊर्जा की शुरुआत कब हुई है तो two thousand twelve, two thousand twelve मतलब 2012 में इसकी शुरुआत हुई है, है ना। सौर ऊर्जा के उत्पादन में प्रथम स्थान दोस्तों याद रखना मध्य प्रदेश का रीवा जिला है। पवन ऊर्जा के उत्पादन में रतलाम जिला दोस्तों प्रथम स्थान पर है। और जल विद्युत ऊर्जा के उत्पादन में दोस्तों खंडवा जिला दोस्तों याद रखना प्रथम स्थान पर है। Very very most important fact हैं सारे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में कोरंडम उत्पादक शीर्ष जिला कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सीधी, ठीक, सीधी जिला दोस्तों याद रखना कोरंडम उत्पादक का शीर्ष जिला है। कोरंडम एक प्रकार का खनिज होता है, ठीक। मैंगनीज दोस्तों सबसे ज़्यादा बालाघाट में होता है, ठीक। खदान का नाम आपको पता होगा भरवेली, ठीक है, एशिया की सबसे बड़ी मैंगनीज खदान है। तांबा मलाजखंड खदान फेमस दोस्तों, ये भी आपका बालाघाट में सबसे ज़्यादा होता है। स्लेट उद्योग के लिए मंदसौर फेमस है। ग्रेफाइट बैतूल में सबसे ज़्यादा होता है। सुरमा जबलपुर, हीरा पन्ना कोरंडम सीधी। इसके अलावा दोस्तों रॉक फॉस्फेट झाबुआ, टंगस्टन जो है दोस्तों याद रखना आगरगांव होशंगाबाद। यूरेनियम जिला दोस्तों शहडोल को कहा जाता है क्योंकि सिर्फ शहडोल में ही यूरेनियम मिलता है। कोलबेड मिथेन के भंडार शहडोल में मिले हैं, इसका उत्खनन रिलायंस ग्रुप द्वारा किया जाता है। जिप्सम दोस्तों रीवा में सबसे ज़्यादा होता है। चीनी मिट्टी जबलपुर में, एस्बेस्टस झाबुआ, एस्बेस्टस और रॉक फॉस्फेट याद रखना दोनों झाबुआ में है, ठीक है। और कोयला दोस्तों शहडोल सिंगरौली दोनों जिलों में मिलते हैं। तो ये very very most important fact हैं, आपको याद करना पड़ेगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समय के पांव किसकी रचना है? इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है और मैं आपको बताना चाहना, बता देना चाहता हूं दोस्तों कि आप मध्य प्रदेश के साहित्यकार जो है ना इनको अच्छे से पढ़ के जाना, ठीक। मध्य प्रदेश के साहित्यकार, उनकी रचनाएं स्पेशली, ठीक है, बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, क्योंकि ये टॉपिक जो टॉपिक है ना दोस्तों, ये आपकी सामान्य हिंदी से भी संबंधित हो जाता है और MP gk से भी संबंधित हो जाता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मध्य प्रदेश के साहित्यकार एवं रचनाएं बहुत अच्छे से पढ़ के जाना मेरे भाई, क्योंकि ये सिलेक्शन वाला टॉपिक होता है, है ना। चलिए, समय के पाँव दोस्तों याद रखना माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है। ठीक, देखिए दोस्तों माखनलाल चतुर्वेदी जी की बात करें तो इनका जन्म बाबाई गांव होशंगाबाद में होता है और इनकी कर्मभूमि दोस्तों खंडवा में है। ठीक है, इन्हें भारतीय आत्मा के नाम से जाना जाता है। प्रभा पत्रिका का संपादन दोस्तों इन्होंने खंडवा से किया था और एक कर्मवीर पत्रिका का संपादन दोस्तों जबलपुर से किया था। हिम तरंगणी के लिए दोस्तों इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। हिम किरीटनी, हिम तरंगणी, दीप से दीप, युग चरण, समय के पाव और पुष्प की अभिलाषा, ये पुष्प की अभिलाषा जो है दोस्तों इन्होंने बिलासपुर जेल में लिखी थी। Very very most important fact है माखनलाल चतुर्वेदी जी से संबंधित। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जब फूलन देवी ने आत्मसमर्पण किया तब मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? तो याद रखना अर्जुन सिंह दोस्तों, याद रखना उस समय मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। फूलन देवी कौन है दोस्तों, इसके बारे में अगर आपको डिटेल से बहुत अच्छे से जानना है तो मैंने एक वीडियो बनाया है फूलन देवी, आप सर्च करके देखना आपको मिल जाएगा। ठीक, चलिए फूलन देवी के समय दोस्तों जब आत्मसमर्पण उन्होंने किया, ठीक है, तो मुख्यमंत्री थे अर्जुन सिंह। और भोपाल गैस त्रासदी के समय भी दोस्तों कौन थे मुख्यमंत्री? अर्जुन सिंह थे। अर्जुन सिंह दोस्तों याद रखना मध्य प्रदेश के एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिनका सबसे कम कार्यकाल रहा है। ठीक है, सबसे छोटा कार्यकाल मात्र एक दिन का रहा है। देखो कार्यकाल के रूप में पूछा जाए तो अर्जुन सिंह, लेकिन अवधि में पूछा जाए दोस्तों राजा नरेश चंद्र सिंह, क्योंकि अर्जुन सिंह जो है दोस्तों एक दिन के लिए कार्यकाल में बने हैं, लेकिन इसके अलावा भी दोस्तों पाँच पाँच साल इन्होंने कह रहे हैं मुख्यमंत्री रहे हैं। लेकिन राजा नरेश चंद्र दोस्तों याद रखना जो मध्य प्रदेश के प्रथम आदिवासी मुख्यमंत्री थे, वो मात्र तेरह दिन मुख्यमंत्री रहे हैं सभी कार्यकाल में। ठीक है, क्लियर। चलिए, और अर्जुन सिंह दोस्तों याद रखना ये एमपीपीएससी में पूछ लिया था कि पंजाब के राज्यपाल कौन रहे हैं, अर्जुन सिंह पंजाब के राज्यपाल भी रह चुके हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश चित्रकला का पिता किसे कहा जाता है? तो डी डी देवलालीकरण दत्तात्रेय दोस्तों याद रखना इनका नाम है डी डी दत्तात्रेय। ठीक है, देवलालीकरण, इन्हें मध्य प्रदेश चित्रकला एमपी की पेंटिंग का क्या कहा जाता है? फादर कहा जाता है। ठीक है, तो याद रखना। और इसके अलावा एक चीज़ और याद रखना कि ये चारों नाम जो लिखे हुए हैं ना, ये सब मध्य प्रदेश के क्या है? चित्रकार हैं। क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जाता है कि कौन चित्रकला से संबंधित नहीं है, तो विष्णु चिंचालकर, मग-, मकबूल फिदा हुसैन और सैयद हैदर रजा। ठीक है, और नारायण श्रीधर बेंद्रे का नाम याद रखना दोस्तों, ये सभी क्या है? मध्य प्रदेश के चित्रकार हैं। क्लियर। चलिए, लारू काज किस जनजाति का पर्व है? तो लारू काज दोस्तों याद रखना गोंड जनजाति का पर्व है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। लारू काज दोस्तों गोंड जनजाति द्वारा बनाया जाने वाला एक पर्व है या उत्सव है और नारायण देव के सम्मान में इसे मनाया जाता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में दूसरा स्थान है। प्रथम स्थान पर कौन है? प्रथम स्थान पर दोस्तों आपका राजस्थान है। ठीक है, चलिए अब देखिए दोस्तों मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति समझिए। इक्कीस छः से छब्बीस तीस उत्तरी अक्षांश, चौहत्तर नौ से बयासी अड़तालीस पूर्वी देशांतर। तो याद रखना दोस्तों मध्य प्रदेश का अक्षांशीय विस्तार इक्कीस छः से छब्बीस तीस उत्तरी अक्षांश और चौहत्तर नौ से बयासी अड़तालीस पूर्वी देशांतर है। पूरब से पश्चिम में दोस्तों इसकी लंबाई 870 और उत्तर से दक्षिण में 605 है। ठीक है, क्षेत्रफल तीन जीरो आठ दो सौ पैंतालीस, ठीक है, वर्ग किलोमीटर है। कहीं कहीं आपको दो सौ बावन भी देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों जो किरार घाटी है दोस्तों उसके कारण क्या हो रहा है, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच में विवाद चल रहा है। ठीक है, तो आपको इस चीज़ों में ध्यान नहीं देना है। 245 देखे तो 245 लगा देना, दो सौ बावन देखे तो दो सौ बावन लगा देना, है ना। क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा राज्य, पहला कौन है? राजस्थान है। और भारत के कुल क्षेत्रफल का नौ दशमलव तीन आठ मतलब नौ दशमलव थ्री एट परसेंट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है मुरैना, दक्षिणी जिला है बुरहानपुर, पूर्वी जिला है सिंगरौली और पश्चिमी जिला है अलीराजपुर। इनको आपको याद रखना है, वैसे आपको सब याद होंगे, है ना। मध्य प्रदेश का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। प्रशासनिक राजधानी भोपाल, सांस्कृतिक राजधानी जबलपुर, ऊर्जा राजधानी सिंगरौली, ग्रीष्मकालीन राजधानी पचमढ़ी और आर्थिक एवं खेल राजधानी इंदौर है। इसके साथ ही दोस्तों ये सेशन आपका होता है समाप्त। सेशन कैसा लगा कमेंट करके बताना। कल से आपको डेली दोस्तों सुबह पाँच बजे, ठीक है, डेली सुबह पाँच बजे आपको MP gk की क्लास मिलेगी। अभी तक दोस्तों मैं आपको टाइमिंग से नहीं पढ़ा रहा था, अब लेकिन मैं दोस्तों आपका पाँच बजे का टाइम मैंने फिक्स कर लिया है। मध्य प्रदेश में दोस्तों हर दिन सबसे पहले सुबह पाँच बजे SANODIYA 91 चैनल में दोस्तों mp gk प्रसारित किए जाएंगे। ठीक है, thank you, जय हिंद, जय भारत।